हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं सुधीर स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel exam Guru tips and tricks में। देखिए UPSSSC VDO और लेखपाल के लिए 45 दिनों की स्ट्रेटजी मैंने बना दी है और इसी हिसाब से आपकी तैयारी कराई जाएगी और 45 दिन रेगुलर आपकी क्लासेस चलेंगी। देखिए हिंदी में रीजनिंग की और जीएस की, ठीक है, 45 दिन रेगुलर क्लासेस चलेंगे। उसके बाद जैसे ही आपका सिलेबस जो है दिया गया है वो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद आपकी टेस्ट और रिवीजन सारी चीज़ें चलती रहेंगी रेगुलर, ठीक है। तो 45 दिन की स्ट्रेटजी देखेंगे और जैसा कि यहाँ पे टैगलाइन लिखा गया है, काबिल बनो सफलता खुद मिलेगी, इसलिए हम काबिल बनेंगे, जो चीज़ें हैं उसको अच्छे से सीखेंगे, अच्छे से पकड़ बनाएंगे और आखिर में चीज़ें अपने आप मजबूत हो जाएंगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या प्लानिंग, क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है 45 दिनों की वीडियो और लेखपाल के लिए। तो अभी वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, अगर जो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लेखपाल और वीडियो की तैयारी अच्छे से कराई जाएगी। तो चलिए ये ध्यान से सुनिएगा, थोड़ा समझिएगा, ठीक है। खुद से भी मिल ना सको ऐसे काम मत करना, खुद से भी मिल ना सको ऐसे काम मत करना, इश्क तो करना मगर देवदास मत होना। ध्यान से सुनिएगा, इश्क तो करना मगर देवदास मत होना, देखना चाहना मांगना और खो देना, देखना चाहना मांगना और खो देना, ये सब तो खेल है, इसमें उदास मत होना, खुद से भी मिल ना सको ऐसे काम मत करना। तो चलिए शुरू करते हैं UPSSSC VDO lekhpal के लिए लास्ट 45 दिन की स्ट्रेटजी क्या कैसे होने वाली है, पूरी चीज़ें देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं तीन पोर्शन से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला आपका होता है हिंदी, दूसरा होता है रीजनिंग, तीसरा होता है जीके, ठीक है। हर पोर्शन से आपके 50-50 क्वेश्चन आएंगे। तो मैं एकदम सही से बताऊंगा क्या चीज़ आपको कहाँ पे आपको पकड़ बनानी है, कहाँ पे आप अच्छे नंबर उठा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, सबसे पहले जो हमारा फोकस रहेगा वो हमारा हिंदी पे रहेगा। हिंदी भी मैथ की तरह है, जैसे हम मैथ में 50 में 50 ला सकते हैं, रीजनिंग में 50 में 50 ला सकते हैं, उसी तरह सेम हिंदी में भी हम मेहनत करके 50 में 50 ला, ला सकते हैं। इसमें कोई कह नहीं सकता, बच्चे लाते भी हैं, 35 में 35 लाते हैं। यूपी पुलिस के एग्जाम में ही देख लीजिए कई बच्चे करके आए हैं अच्छे नंबर, ठीक है। तो हिंदी में हम कोशिश करेंगे, हमारा जो टारगेट होगा 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टारगेट हमारा होगा 45 प्लस, 45 प्लस क्वेश्चन हमको करके आना है, ठीक है। ये टारगेट हमें बना के सेट करना है और इसी हिसाब से हम तैयारी आपकी करवाएंगे। लास्ट में क्रैश कोर्स चलेगा और जैसे ही 45 में आपका हिंदी का सिलेबस खत्म हो जाएगा, उसके बाद प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चन पूछे गए उसको मैं आपको दे दूंगा और एकदम मतलब एक क्वेश्चन जाने नहीं दूंगा, ठीक है। तो आप देखिए 50 क्वेश्चन हिंदी में पूछे जाएंगे, टारगेट आपका है 45 प्लस, कम से कम 45 क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए हिंदी में, ठीक है। तो इसी हिसाब से मेरे साथ तैयारी करते रहेंगे तो ये चीज़ हो भी जाएगा, ठीक है। और टोटल कोर्स की बात करें तो हिंदी का जो कोर्स है मैं 45 दिन में 45 डेज में आपको कंप्लीट करा दूंगा। उसके बाद जो होगा टेस्ट चलेगा प्लस रिवीजन, दो चीज़ें ये चलती रहेंगी, ठीक है। इससे आपका जो चीज़ भूले मतलब पढ़ चुके हैं वो आपका रिवीजन होता रहेगा, टेस्ट में भी आपका रिवीजन होता रहता है। अब देखिए जो मेन हमारा दूसरा फोकस रहेगा रीजनिंग पे। रीजनिंग में देखिए रीजनिंग से भी 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है।
और रीजनिंग में भी हम थोड़ा बहुत मेहनत करके आराम से 45, अगर जो हम थोड़ा बहुत मेहनत करते हैं तो कोई नहीं, हमें 40 प्लस नंबर कोई नहीं रोक सकता। इसलिए हमें कोशिश करना है 45 प्लस, मतलब जो पहला हमारा जो मजबूत स्ट्रॉन्ग बनाना है हिंदी, दूसरे पे हमें रीजनिंग पकड़ना है। अगर जो हम रीजनिंग में 45 प्लस मार ले जाते हैं, हिंदी में 45 प्लस कर ले जाते हैं, तो हमें सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। क्योंकि जो हमारा वीक पॉइंट होता है वो हमारा जीके होता है, ठीक है। आपने यूपी पुलिस के एग्जाम में देखा होगा जीके ने बच्चों की हालत ख़राब कर रखी थी और सारे पोर्शन में बच्चे आसानी से करके आ गए थे। तो रीजनिंग में देखिए स्ट्रॉन्ग करना है आपको 45 प्लस। रीजनिंग की भी क्लास चलेगी अच्छे से, जो सिलेबस में जो चीज़ें देखें सारी चीज़ें बताई जाएगी। लास्ट 45 दिन में आपका जो सिलेबस है वो रीजनिंग का वो ख़त्म कर दिया जाएगा और उसके बाद टेस्ट प्लस थोड़ी थोड़ी चीज़ों के ट्रिक बताए जाएंगे जो इंपॉर्टेंट होंगे और साथ में रिवीजन आपका चलता रहेगा लास्ट में, ठीक है। तो ये vdo और लेखपाल के लिए अगर जो आप vdo और लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं तो बेटर होने वाला सारी चीज़ें। देखिए लेखपाल की बात करें तो लेखपाल में थोड़ा बहुत चेंज आपको देखने को मिल सकता है, वो चीज़ें मैं आपको लेखपाल की वैकेंसी जैसे आएगी आपको वो चीज़ें भी कवर करा दी जाएंगी। अभी आप लेखपाल की तैयारी करना चाहते हैं तो भी आप इस पूरे सेशन को 45 दिन को फॉलो करिए, क्या चीज़ें कैसे करना है सारी चीज़ें देखते रहिए, ठीक है। अब इसके देखते हैं जीके। जीके में देखिए मैं आपको क्या क्या चीज़ बताऊंगा। देखिए जीके में जो टारगेट मैंने है 50 में मैंने 30 प्लस सेट किया, जो आप 30 प्लस कर देते हैं तो बहुत अच्छा करके आते हैं, मैं ये मानता हूँ। आप हिंदी और रीजनिंग का टारगेट सेट कर दीजिए 100%, 45 प्लस करके आना है। और हिंदी का जो जीके का टारगेट है वो 30 प्लस सेट करिए, ठीक है। देखिए जीके मैं कैसे पढ़ाऊँगा, जीके मैं हिस्ट्री अलग पढ़ाऊँगा, उसके बाद उसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको दे दूंगा, जियोग्राफी पढ़ाऊंगा, इकोनॉमिक्स, कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान, जनरल साइंस, यूपी का जीके एकदम अच्छे से एक क्वेश्चन आपका बाहर से नहीं आएगा, जैसा कि यूपी पुलिस में मैंने बताया था, और करंट अफेयर्स अदर्स, ठीक है। और ये सारी चीज़ें आपके सिलेबस में है vdo और लेखपाल के, तो सारी चीज़ें अच्छे से चलेंगी। पहले आपकी हिस्ट्री से शुरुआत होगी, जियोग्राफी चलेगी, उसके बाद इकोनॉमिक्स, और उसके बाद आपके देखिए वन लाइनर क्वेश्चन जितने भी बनते हैं, जैसे हिस्ट्री मैंने पढ़ा, हिस्ट्री के वन लाइनर क्वेश्चन जितने भी इंपॉर्टेंट हैं सबके दिए जाएंगे, जियोग्राफी के वन लाइनर क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स के सारे, संविधान के, जनरल साइंस के सारे के वन लाइनर क्वेश्चन भी दिए जाएंगे, और उसके बाद सिलेबस भी आपका कवर कराया जाएगा। टारगेट जो जीके का है 30 प्लस है। मेन हमारा जो फोकस रहेगा वो हिंदी पे रहेगा और हमारा रीजनिंग पे रहेगा, ठीक है। देखो अभी आँखों में ख्वाब बाकी है, अभी आँखों में ख्वाब बाकी है, साख पर कुछ गुलाब बाकी है। ध्यान से सुनिएगा, अभी आंखों में ख्वाब बाकी है, साख पर कुछ गुलाब बाकी है, अंधेरा तुम इतना मत इतराओ, अंधेरा तुम इतना मत इतराओ, अभी जलने चिराग बाकी है। तो ऐसे ही जलते रहिए चिराग की तरह और 45 दिन में फोड़ के आइए। 45 दिन की ऐसी तैयारी करिए कि मतलब आपको नौकरी मिल जाए। जैसा कि मैंने अब हमेशा बोलता हूँ, पहले भी बोलता था, 2018 को ऐसा बनाइए कि जाते जाते 2018 आपके हाथों में नौकरी हो, क्योंकि क्या पता 2019 में नौकरी आए या ना आए। अभी जो है उसका फ़ायदा तो हम उठा ही सकते हैं। अब देखिए एग्जाम जैसे ही ये 45 दिन का कोर्स, उसके बाद जैसे एग्जाम डेट आ जाता है उसके लास्ट 15 दिन में हम आपका क्रैश कोर्स चलाएंगे, जैसा कि हमने यूपी पुलिस में चलाया था। तो लास्ट 15 दिन आपका क्रैश कोर्स चलेगा प्लस टेस्ट होगा, ठीक है। इस तरीके से अच्छे से तैयारी आपकी हो जाए। उसके बाद देखिए फ्री पीडीएफ जो भी चीज़ें मैं बताऊंगा, हिस्ट्री हुआ, ज्योग्राफी या फिर किसी भी चीज़ में हिंदी में मैं पढ़ाऊंगा, उसका फ्री का नोट्स जो मिलेगा आपको वो टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा। अगर जो आप अभी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, टेलीग्राम ग्रुप को तुरंत ज्वाइन कर लीजिए, उस पर सारे पीडीएफ आपको फ्री में प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो इन सब चीज़ों को फॉलो करना है। देखिए डेली आपको प्लान बनाना है, कम से कम चार घंटे आपको पढ़ाई करनी है। मान लीजिए डेली मेरा वीडियोज दो घंटे का आपको वीडियो वीडियोज मेरे द्वारा मिल जाता है, उसके बाद आप कम से कम एक घंटा अलग से आपको पढ़ना पड़ेगा और एक घंटा और अदर चीज़ें जीके का पोर्शन आपको पड़ता है। लेकिन लूसेंट ले लीजिए, लूसेंट को धीरे धीरे पढ़ते रहिए और एकदम मेरे भरोसे मत रहिएगा जीके को लेके। और जीके का मैं सिलेबस कवर कराऊंगा, लेकिन अदर जो चीज़ें हैं जैसे करंट अफेयर्स हो गया और जो चीज़ें आ रही हैं, प्रैक्टिस सेट आप एक खरीद लीजिए, उसको भी डेली एक प्रैक्टिस सेट कोशिश करिए सॉल्व। मेरे हिसाब से मिनिमम चार घंटे की आपकी स्टडी प्लान होना चाहिए, इससे कम नहीं आप कर सकते, ठीक है। चार घंटे कम से कोशिश करिए छः घंटे करने की, कम से कम मतलब चार घंटे मैं बता रहा हूँ, कम से कम आपकी स्टडी प्लान होना चाहिए चार घंटे। आप कोशिश एक घंटे मान लीजिए डेढ़ घंटे आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते हैं तो छः घंटे कुल मिला के हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए मस्ट नोट्स जो होता है, मैं नोट्स दूंगा, आप नोट्स बनाते चलिए साथ में, ठीक है। मैं जो पीडीएफ नोट्स दूंगा उसी से नोट्स बनाते चलिए या फिर वीडियो से नोट्स बनाते हैं, इसलिए नोट्स बहुत ज़रूरी होने वाला है क्योंकि लास्ट टाइम में आपको नोट्स ही काम आने वाला है, ठीक है। और रिवीजन आप नोट्स से अच्छे तरीके से कर सकते हैं, इसलिए नोट्स ज़रूर बनाएं, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं आगे। देखिए आर यू रेडी, मतलब आप तैयार हो ना मेरे साथ चलने के लिए पैंतालीस दिन के। देखिए कल से आपकी हिंदी की रेगुलर वीडियोज मिलने लगेंगी। हिंदी की क्लास बहुत बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि सर जल्दी से, तो बीस तारीख से देखिए बीस तारीख से आपकी रेगुलर क्लास हिंदी की हिंदी की और जीके की, ठीक है। जीके की क्लास और हिंदी की क्लास कल से चालू हो जाएंगी। रीजनिंग की क्लास में थोड़ा लेट हो सकता है दो चार दिन, ठीक है। आप घबराइएगा मत, हिंदी और जीके आप पढ़ते रहिए और रीजनिंग भी अच्छे से मैं कराऊंगा। और अभी हिंदी जीके कल से रेगुलर चलेंगी और कोशिश करूंगा यूपी जीके भी अलग से शुरू करूँ, लेकिन यूपी जीके आपका एक अलग से मैं नोट्स अच्छे से बना के पढ़ाऊंगा, ठीक है। और तीन से चार वीडियो में पूरा यूपी जीके मैं कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। तो बने रहिए मेरे यानी exam Guru tips and tricks के साथ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और देखते रहिए आगे किस तरीके से अच्छे से तैयारी होती है आपकी। और घबराइएगा मत, एकदम आराम से चलिए धीरे धीरे और सब हो जाएगा, टेंशन मत लीजिएगा। और जब मैं साथ हूँ तो घबराना क्या, किस बात का, ठीक है। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।